हलो फ्रेंट्स विल्कम तो माई योटूब चैनल जी एस क्लासेज में आपका स्वागत है फ्रेंट्स आज के हम अपने इस वीडियो में टीजीटी पीजीटी सोशियोलाजी प्रैक्टिसेट नुमर 18 को सॉल्व करेंगे यह प्रैक्टिसेट बिल्कुल इस स्लेवर्स के साम्यवाद क्या है राइट एंसर होगा ओप्सन नंबर एस क्रांतिकारी क्रियाओं में सहायक माक्स के अनुसार साम्यवादी घुसरा पत्र में कहा गया है कि साम्यवाद अपने शाब्दिक अर्थ में क्रांतिकारी प्रणाली का सिध्धान्त है जिसका राइट एंसर क्या समाजवादी आर्थिक वियुस्ता के बी सार भूत अंतर की सर्वोत्तम पहचान है राइट एंसर होगा ऑप्सन अमबर बी उत्पादन के साधनों का सौमित पूजी वाधी वियुस्ता में उत्पादन के साधनों पर भ्यकतिका पूंड धिकार होता है जबकि समाजवादी उ यूक्तिमूलक वैद सत्ता में से संबंदित कथन हैं इनमें से कौन सओ साई है ऍसलिए सब्सक्रान ओप्णित Malretched यह प्थावरी के द्वार्यों के बिश रुमिट पद में है राइट मिल्स ने किसने राइट मिल्स ने राइट मिल्स ने जो है राइट मिल्स के द्वारा या राइट मिल्स के अनुसार बराबरी के लोगों के बीच राजनीत संभौ नहीं है राजनीत के लिए सत्ता की द्रिश्ट से उच्छ अधिकार प्राप्त और उनके मातहद का होना अनिवार है तो इसका राइट एंसर क्या होगा राइट एंसर हो जाएगा हमारा ऑप्सन नमबर ए आज क्या हमारा अगला प्रश्ण है प्रतेख अस्थान पर समाज आर्थिक उत्पादन के क्रम में उपलद मानों संसादनों को जिन आधारों पर बाड़ते हैं वह है वह क्या है इसमें चार कूर दिये गये हैं पहला है आयो दूसरा है लिंक तीसरा है सारीरी की योगताएं और चौता है आप्चारी की यानि कि उपलब्द मानों संसादनों को जिन आधारों पर बाड़ते हैं हुआ हैं आयो लिंग सारीरिक योगताएं और आप्चारिक योगताएं तराइट एंसर होगा इसका आप्शन नमबर डी आजका हमारा अगला प्रश्ण है निम्न कथनों पर विचार केजिए यहां को कथन A से और दूसरे को कारण R से दर्शाय गया है कथन A कह रहा है कि परिवार एक प्रात्मिक सामाजिक इकाई है और इसका कारण दे रहा है कि परिवार अपने सदस्यों का सरच्छन करता है उन्हें आर्थिक समर्थन प्रतान करता है कुश्चन क्या पूछ रहा है हमार परण्तु आर गलत है और शांब गलत है परण्तु आर सही है तो राई टनसर क्या हो जाएगा तो इसका राई वॉजाएगा हमारा ऑ्प्षिन नंबर भीओ तुर ऑस्था ओनों जई यह परन्तु आर एक ही सही ब्याक्थ्या नहीं है, यानि कि एक सामाजिक सांस्कृतिक परियावर्ण के रूप में परिवार अपने सदस्यों के जीवन को जो है समाजी करण की प्रक्रिया द्वारा प्रभावित करता है तता सदस्यों के बिवहारों का जो है या नियमन करता है या समाज की प्राथमिक इकाई है मरडान के अनुसार मर था आर दोनों सही हैं परन्तु आर एक ही सही ब्याख्या नहीं है बढ़ते हैं आज के अपने अगले प्रश्ण की तरब आज क्या हमारा अगला प्रश्ण है निम्नांकित पुस्तकों में से किसमें प्राथ्मिक समूहों की अउधारणा का उलेख किया है जो अबलच्छित करती है घनिष्टी अपने सामने के संबंद तो क्या होगा इसका राइट एंसर हो जाएगा ऑप्सर नमबर डी सामाजिक संगठन पुस्तक सामाजिक संगठन जो की 1909 में प्रकाशित हुई थी उसमें प्राथ्मिक समूह की अउधारणा को प्रस्तुत किया है किसने किया है तहाँ कूले ने किया है तैसका राइट एंसर हो जाएगा नहुदारों में परजय वनसान उकट संबंध पर निरभर ना होकर सभी निकट के संबंधरियों पर समान रूप से आधारित होता है किस पर होता है तिया उपए आस्थनिक पर होता है तो इसका राइट एंसर हो जाएगा हमारा option number a, आज क्या हमारा अगला प्रश्ण है, सूची 1 को सूची 2 के साथ मिला ये तथा नीचे दिये गए कूटों के संकेतों का प्रियोग करते हुए सही उत्तर का चुनाव के जे, सूची 1 है और सूची 2 दिया गया है, हमारा इसका right answer क्या हो जाएगा, इसका right answer हो जाएगा हमा से, यह यह मिलान कहे लेते हैं, E Western Mark का, E Western Mark का किसे हो जाएगा, या History of Human Marriage से हो जाएगा, R Vifad का क्या हो जाएगा, R Vifad का होगा, The Mother से, R Vifad का होगा, The Mother से, R H Lobby, R H Lobby का किसे होगा, दिया होगा, Primitive Society से, और L H Margan का होगा, Asian Society से, ध्यान रखेगा, बहुत ज्यादा important question है, जिसका right answer हो जाएगा, हमारा option number C, आज क्या हमारा अगला प्रशन है, जिस बिवाह में एक उच्च जात की इस्तरी निम्न जात के पूरुश से बिवाह करती है, उसे कहा जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है, राइट एंसर होगा option number B प्रतिलोम बिवाह क्या कहा जाता है उसे उसे प्रतिलोम बिवाह कहा जाता है जिस बिवाह में एक उच्च जात की इस्तरी निम्न जात के पुरुष से बिवाह करती है उसे प्रतिलोम बिवाह कहा जाता है राइट एंसर होगा option number B, आज का हमारा अगला प्रश्न है, मुस्लिम बिद के अनुसार मेहर, जो मुस्लिम बिद के अनुसार मेहर होता है, वह किसके लिए प्रयोग किया जाता है, या किसके लिए होता है, जिसका राइट एंसर हो जाएगा option number A, यह बधु सुल्क है जो बिवाह के समय में दिया जाता है तो ध्यान रखेगा बहुत ज्यादा इंपॉर्टिन कुछ जाना है कि मुस्लिम बिद के अनुसार मेहर बदसुर्क है जो कि बिवाह के समय दिया जाएगा राइट एंसर होगा ऑप्शन नमबर ए आज के हमारा अगला प्रश्ण है सोरो रेट जो है सोरो रेट की निमलिखित परिभासा में से कौन एक सही है सोरो रेट की निमलिखित परिभासा में से कौन एक सही है राइट एंसर होगा ऑप्शन नमबर ए मृत पतनी की भगनी से बिवाह करने की एक प्रता है क्या है सोरो रेट मृत पतनी की भगनी से बिव करने की एक प्रथा है important question है या कई बार एक्जाम में पूछा जा चुका है तो ध्यान रखेगा कि सोरोरेट क्या है तो सोरोरेट मृत्पत्ने की भगने से बिवाह करने की एक प्रथा है आज का हमारा next question है निम लखित में से कौन एक समर्थक स्वजनों का द्रिशान्त नहीं है तो कौन नहीं है राइट एंसर होगा option number C पती और पत्नी पती और पत्नी संबंद बैवाहिक संबंद पर आधारिक स्वजन है ठीक है ध्यान रखेगा कि पते और पत्नी क्या है पते और पत्नी संबंद जो होता है या बैवाहिक संबंद पर आधारिक स्वजन है ना कि यह एक समर्थक स्वजनों का द्रिश्यान्त है ठीक है ध्यान रखेगा important question है आज क्या हमारा अगला प्रशन है निम लखित किस जात में पिता की संपत्ति सभी पुत्रों को बिराश्यत में बराबर नहीं मि कि नडार जात में पिता की जो संपत्ति होती है वह सभी पुत्रों को बिराश्यत में बराबर नहीं दी जाती है तो किस जात को नहीं दी जाती है तिसका राइट एंसर होगा option number D नडार जात को हमारा आज के अगला प्रशन है संस्थाओं को संप्रेशित कहने के लिए समयतियों के आकार निर्धारित करने के लिए संस्थानों को संप्रेशित करने के लिए विशिष्ट समयतियों की आवशकता होती है यह तत्य समयतियों के आकार निर्धारन के लिए जो है माता रखती है ध्यान रखे का important question है इसका right answer हो जाएगा option number C आज का हमारा अगला प् भाई के साथ रहने के लिए कहा जाता है राइट answer होगा option number C मातुल अस्थानिक मातुल अस्थानिक परिवार की प्रथा प्रोब्रियांड द्विवासियों में प्रचलित है इसमें भांजय बिवा के बाद अपनी पत्नी सहित मामा के यहां रहने चले जाते है जिसका right answer निम्न कथनों पर विचार केज़े यहां पर दो कथन देगे हैं पहले को कथन A से और दूसरे को कारण R से जो है दर्साया गया है कथन A कह रहा है कि संब्रात वर का उद्धा एक आपचारिक संगठन के रूप में होता है और इसका कारण बताय जा रहा है कि आपचारिक संगठन के रूप में होता है या कथन गलत है लेकिन जो इसका कारण दिया गया है कि आपचारिक संगठनों में प्रतिभास आली नेताओं की आवशक्ता होती है या हमारा सही है यानि कि कथन A गलत है परन्तु R हमारा सही है इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा ओप्सन नंबर D आज क्या हमारा अगला प्रश्ण है निवनिकित में से कौन उत्तरी भाग के प्रित्वंसी हिंदू परि दिवार में परिहास संबंद के कई प्रतिरोब विद्मान हैं जैसे देवर भावी के बीच भावी ननत के बीच जीजा साली के बीच आदी इसका राइट एंसर हो जाएगा हमारा ओप्सन नंबर C ब्यक्ति तथा उसके भावी के बीच हमारा आज क्या अगला प्रश्ण है अपने समू की संस्कृत को असवविकार करने की ब्यक्ति की प्रवित कहा जाता है तो राइट एंसर होगा ओप्सन नंबर A आहं केंद्रवाद कहा जाता है आहं केंद्रवाद अपने समू की संस्कृत को असवविकार करने की ब्यक्ति की प्रवित को आहं केंद्रवाद कहा जाता है राइट एंसर होगा ओप्सन नंबर A आज का हमारा अगला प्रश्ण है कुछ समदायों में माता तथा उसकी भगनी के लिए समान सब्दावली का प्रियोग किया जाता है निम लिखित में से यह प्रचलन किसका परिचालक है तो किसका परिचालक है राइट एंसर होगा ओप्सन नंबर C साली बिवाह का जिन समाजों में साली बिवाह का प्रचलन है वहां प्रथा के रूप में एक ब्यक्त को अपनी पतनी की सभी बेहनो से बिवाह करना पड़ता है तिसका राइट एंसर होगा हमारा ओप्सर नमबर सी आज का हमारा लाश्ट प्रश्ण है उस प्रक्रिया को जिसके दोरा एक विशिष्ट सांस्कृतिक समू के सांस्कृतिक लच्छन दूसरी संस्कृत में फैल जाते हैं कहा जाता है तो क्या कहा आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक कर दें और आपको वीडियो पसंद नहीं आया है तो आप वीडियो को डिस्लाइक कर दें और आपने वीडियो को डिस्लाइक क्यों किया है इसको कमेंट बॉक्स में कमें करके जरूर बताएं तो चलिए हम आपसे मिलते अपने नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद बंदे मात्रम